भगवंतमान को गिरिफ्तार कर लो के दोगे इस्तीफा दो वो केरला के मुख्यमंत्री बिजियन उनकी बेटी पे जाद सुरू कर दी कहेंगे बिजियन जी इस्तीफा दो मंता बनर जी जी के भतीजे पे जाद सुरू कर दी कहेंगे ममता बनर जी जी इस तीफा दे दो तो इस देश के कानून में कहते हो मुख्य मंत्री और आम आदमी बराबर है तो जरा मुझे बताईए सुमनाद भारती कानून के जानकार है क्या प्रदान मंत्री को कानून में छूट है कानून में छूट है क्या छूट है क्या अर एक मुकदमा मुहाली में लिखा जाएगा, दो दरोगा वहां से आएगा, एक मुकदमा जारकंड में लिखा जाएगा, तीन दरोगा वहां से आएगा, एक मुकदमा तमिलाडू में लिखा जाएगा, पांच दरोगा वहां से आएगा, और पांच मुकदमा बंगाल में हमारी ममता दीदी लिख लेंगे तो दस दरोगा वहाँ से आ जाएंगे दस दरोगा आ जाएंगे और मोहाली और रोपड़ वाला दरोगा आएगा कहेगा नरिंदर मोदी जी घर पे है तो भाजपाईयो जबाद दो इसका क्या देश का पुर्धान मंतरी बंगावल के ठाने में जाके जाच में सामिल होगा की नहीं होगा बताओ मुझे जवाज़ जवाज़ इसका क्या वो सामिल होगा तमिलनाडू की जाच में क्या वो जाच में सामिल होगा पंजाब के अंदर दरोगा डियस पी एस पी इनीर विपक्ष के राज्यों से रेवंत रेड़ी के राज्य से सिद्धा रमय्या के राज से पहुँच गए ग्री मंत्री अमिस्ता के घर में बोले अमिस्ता है उससे पूच्टाज करनी है कहेंगे हम तो ग्री मंत्री है बोलो ग्री मंत्री तो सब समान है अर्विंद केजरिवाल बिल्कुल इस्तीफा नहीं देंगे और दिल्ली की दो करोण जनता के लिए काम करेंगे कहते हैं चिठी कैसे लिखेंगे छे महीने जेल में रहके आया भाई छे महीने जेल में रहके आया आती सी जी कैलास गैलोत के पाथ जेल भी भाग है उनसे पता कर लिजेगा मैंने तो डी पी आर भी पढ़ा संजी उजा को रास्ते में बता रहा था जेल मैनुवल में लिखा है कोई भी व्यक्ती जेल में रहके असीमित चिठीया लिख सकता है झाल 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 झाल